Retirement of partner, calculation of new ratio, ये इस टॉपिक का थर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन है। इसके अलावा ये जो तीन टाइप मैंने आपको कराए हैं, इसके अलावा किसी भी बुक में आपको कोई भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं मिलेगा। थोड़ी लैंग्वेज चेंज हो सकती है, आपको क्वेश्चन समझना है, पर टाइप यही तीन है इन क्वेश्चंस के। तो न्यू रेशियो कैसे कैलकुलेट करना है मैं आपको बताऊंगी, पर वो क्वेश्चन के थ्रू ही मैं आपको समझा सकती हूँ। तो हम क्वेश्चन ही देखते हैं डायरेक्टली। क्या चेंज आएगा देखिए, राम मोहन सोहन पार्टनर्स हैं, रेशियो गिवन है हमें, सोहन रिटायर हो रहा है और लिखा यह है कि his share is taken up by Ram and Mohan in the ratio three is to two. तो ये थर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन है जहाँ पे क्या होगा, हमें एक्वायर रेशियो गिवन होगा। एक्वायर लिखा है या सरेंडर लिखा है, सॉल्व ऐसे ही करना है जैसे मैं बता रही हूँ, एक ही मेथड है इसका। अब क्या करेंगे, पहले हम डिनोमिनेटर सेम करके सबसे फर्स्ट स्टेप में हमें लिखना है ओल्ड रेशियो। तो old ratio one by five, one by five, one by three और सेवन बाई फिफ्टीन है। तो हम डिनोमिनेटर फिफ्टीन एलसीएम ले लेते हैं, three is to five is to seven आ गया हमारा ओल्ड रेशियो। सेकेंड स्टेप में लिखना है हमें उसका शेयर जो रिटायर हो रहा है। यहाँ रिटायर हो रहा है सोहन, तो सोहन का शेयर लिखेंगे। सोहन का शेयर है हमारे पास seven by fifteen. Third step में लिखना है हमें एक्वायर रेशियो। हमेशा सीक्वेंस यही रखेंगे आप लोग, सीक्वेंस चेंज हुआ तो आंसर चेंज हो जाएगा, ये ट्रिक है हमारी। एक्वायर रेशियो लिखेंगे थ्री इज टू टू। अब ट्रिक क्या याद रखनी है, two into three plus one. Step two की मल्टीप्लाई स्टेप थ्री से करनी है, वन में प्लस करना है। अगर आपने मेरी एडमिशन ऑफ पार्टनर्स की वीडियो देखी है, वहां भी हमने ऐसे एक्वायर क्वेश्चन किए थे, फर्क इतना आया था कि प्लस वन की जगह माइनस वन हुआ था, क्योंकि वहां सैक्रिफाइस कर रहा था, यहाँ गेन कर रहा है, बस इतना सा चेंज है। अगर आपने वो वीडियो ध्यान से देखी है और आपको समझ में आया है तो ईजिली समझ में आ जाएगा, नहीं भी देखी है तो मैं दोबारा एक्सप्लेन कर रही हूँ आप लोगों को। अब टू इंटू थ्री करना है तो पहले हम राम के लिए कैलकुलेट करेंगे। टू इंटू थ्री मतलब टू में तो यही है सेवन बाई फिफ्टीन, थर्ड में ये शेयर राम का है और ये मोहन का है, तो हमें ये मल्टीप्लाई करना है पहले, seven by fifteen into three by five, ये आ गया twenty one by seventy five. अब इसे ऐड करना है वन में, तो वन में राम का शेयर क्या है, थ्री है ना, ऐड करोगे three by fifteen plus twenty one by seventy five, LCM seventy five आएगा, फिफ्टीन फाइव से सेवेंटी फाइव होता है, fifteen plus twenty one thirty six upon seventy five आ गया आंसर राम का। ऐसे ही हम मोहन का कैलकुलेट करेंगे, मोहन के लिए भी टू इंटू थ्री करना है, पर मल्टीप्लाई किससे करेंगे? सेवन बाई फिफ्टीन की अब टू से मल्टीप्लाई होगी। राम के लिए हमने थ्री से करी थी, मोहन के लिए हम टू से करेंगे। तो seven by fifteen into two by five, fourteen upon seventy five. Add कर देंगे मोहन के शेयर में, five by fifteen plus fourteen by seventy five, तो ये सेवेंटी फाइव आ गया। Twenty five plus fourteen, thirty nine by seventy five. तो हमारा New Ratio आ गया इस केस में thirty six is to thirty nine. अब ये दोनों थ्री से डिवाइड हो सकते हैं, तो पहले थ्री से डिवाइड कीजिए, तो आंसर आ जाएगा ट्वेल्व इज टू थर्टीन। अगर इस केस में गेनिंग रेशियो भी हमसे पूछा जाए, गेनिंग रेशियो वही होता है जो एक्वायर रेशियो होता है। हमें गिवन है एक्वायर रेशियो कितना है, थ्री इज टू टू, तो गेनिंग रेशियो क्या होगा, एक्वायर रेशियो ही होगा, हमें कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्टेज है। तो ये जो एक्वायर रेशियो अगर हमें गिवन होता है तो वही हमारा गेनिंग रेशियो होता है। मैं फिर बता रही हूँ, स्टेप ये लगाने हैं, फर्स्ट लिखना है ओल्ड रेशियो, सेकंड जो पार्टनर जा रहा है उसका शेयर, थर्ड एक्वायर रेशियो, फिर स्टेप याद रखना है step two into step three plus step one. अब एक और क्वेश्चन देखते हैं, आपको वेराइटी जब दिखेगी कि हम कैसे पहचानेंगे। Shiv Mohan Hari are partners sharing profits in the ratio five is to five is to four. Mohan retired and his share was divided equally between Shiv and Hari. Equally मतलब एक्वायर रेशियो हो गया हमारा वन इज टू वन, डायरेक्टली नहीं गिवन, इक्वली का मतलब हो गया acquire ratio one is to one है, वही क्वेश्चन है एक्वायर वाला। तो पहले क्या लिखना है हमें, ओल्ड रेशियो लिखेंगे हम। ओल्ड रेशियो है हमारा five is to five is to four. Mohan retire हो रहा है, सेकंड स्टेप में मोहन का शेयर लिखेंगे। मोहन का शेयर हो गया five by fourteen. Third acquire ratio लिखेंगे, एक्वायर रेशियो हो गया वन इज टू वन। अब कैलकुलेट करते हैं, पहले शिव के लिए टू इंटू थ्री करना है प्लस वन करना है, तो five by fourteen into one by two, ये आएगा फाइव बाई ट्वेंटी एट। अब इसे ऐड करोगे शिव के शेयर में, five by fourteen plus five by twenty eight, ten plus five by twenty eight, ये आ गया हमारा फिफ्टीन बाई ट्वेंटी एट।
अब हरी के लिए कैलकुलेट करते हैं सेम वे में two into three plus one. तो फॉर हरी, तो हरी के लिए भी यही होगा five by fourteen into one by two, क्योंकि इक्वली था तो फाइव बाई ट्वेंटी एट आ गया। अब हरी के शेयर में ऐड करेंगे four by fourteen plus five by twenty eight, eight plus five by twenty eight, thirteen by twenty eight. तो हमारा New Ratio आ जाएगा इस केस में फिफ्टीन इज टू थर्टीन। और गेनिंग रेशियो का मैंने आपको बताई है इन क्वेश्चंस में जो एक्वायर रेशियो होता है वही क्या होता है हमारा गेनिंग रेशियो। तो गेनिंग रेशियो क्या हो जाएगा हमारा वन इज टू वन। मैं आपको फिर बता रही हूँ यही तीन टाइप के क्वेश्चन है। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कंफ्यूजन होता है तो आप कमेंट में पिक्चर भेज सकते हैं, मैं सॉल्व करके बता दूंगी, टाइप भी बता दूंगी आपको, पर इन तीन टाइप के अलावा और कोई क्वेश्चन नहीं है। A, B and C are partners sharing profit and losses in the ratio four is to three is to two. इसमें लैंग्वेज समझनी है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। तो ओल्ड रेशियो में गिवन है A is acquiring four by nine of C share and balance is acquired by B. अब इस बात का मतलब समझो, four by nine of C share, four by nine जो डिनोमिनेटर में वैल्यू दी होती है बच्चों, इसका मतलब है इतने पार्ट्स में हमने चीज़ को डिवाइड किया है। सी के शेयर को हमने नौ पार्ट में बांटा, जिसमें से चार पार्ट ए ने ले लिए। नौ पार्ट में बांटा है, चार पार्ट ए ने ले लिए, तो बी के लिए कितने पार्ट बचे हैं? जब नौ पार्ट में बांटा है, चार पार्ट ए ने ले लिए, तो बी के लिए कितने पार्ट बचे? पांच पार्ट बचे ना बी के लिए। किसी एक चीज को फॉर एग्जांपल एक पिज्जा को नौ पार्ट में बांटा, चार पार्ट दे दिया हमने ए को, तो बी के लिए कितने बचेंगे? बी के लिए पांच पार्ट बचेंगे ना। तो इस लैंग्वेज से क्या पता चलता है कि जो हमारा एक्वायर रेशियो हो गया वो एक्वायर रेशियो हो गया हमारा फोर इज टू फाइव, कि सी के शेयर को हमने नौ पार्ट में बांटा, चार पार्ट दे दिए ए को, बचे हुए दे दिए हमने बी को, तो एक्वायर रेशियो आ गया हमारा फोर इज टू फाइव। अब क्वेश्चन वही बन गया, उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप में लिखेंगे ओल्ड रेशियो, सेकंड में जो पार्टनर जा रहा है उसका शेयर, और थर्ड में एक्वायर रेशियो। तो फर्स्ट ओल्ड रेशियो हमें गिवन है, ओल्ड रेशियो है four is to three is to two, C जा रहा है तो सी का शेयर लिखेंगे two by nine. Acquire ratio मैंने आपको समझाया है कि कैसे आया है, एक्वायर रेशियो हो गया फोर इज टू फाइव। अब क्या करना है, वही क्वेश्चन हो गया two into three plus one. तो पहले ए के लिए कैलकुलेट कर लेते हैं। For A four by nine into four by nine, sixteen upon eighty one, sorry two by nine था, तो eight by eighty one add करेंगे four by nine plus eight by eighty one, thirty six plus eight, forty four by eighty one. अब ऐसे ही हम बी के लिए कैलकुलेट करेंगे। For B two by nine into five by nine, ten by eighty one. अब ऐड करेंगे three by nine into ten by eighty one, twenty seven plus ten by eighty one, ये आ गया thirty seven by eighty one. तो हमारा New Ratio हो गया forty four is to thirty seven. और गेनिंग रेशियो इस केस में मैंने आपको बताया जो एक्वायर रेशियो होगा वही होगा हमारा गेनिंग रेशियो। आप कैलकुलेट कर लो, न्यू माइनस ओल्ड, आंसर वही आएगा। तो वहाँ अगर एमसीक्यू में आता है क्वेश्चन तो हम इतना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे कैलकुलेशन में। तो गेनिंग रेशियो हो जाएगा फोर इज टू फाइव। ये हमारा पूरा टॉपिक था रिटायरमेंट का, change in profit sharing ratio का। नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे Goodwill की, Goodwill कैसे ट्रीट करते हैं हम रिटायरमेंट में। Thank you.
Chapter 6 में Goodwill को क्यों ला रही हो?
बंद।